नमस्कार, इस वक्त एक बड़ी घटना जो निकल कर आ रही मुंबई से सटे पनवेल स्टेशन से। बता दें, यहाँ पर एक पति ने अपनी प्रेमिका के साथ मिलकर अपनी ही पत्नी को मार डाला। बता दें, ये घटना घटी है पनवेल स्टेशन के बाहर गुरुवार की रात को, जहां पर चाकू मारकर 29 वर्षीय प्रियंका रावत नामक महिला की हत्या कर दी गई। इस हत्या के मामले में पुलिस ने सुलझाने में सफलता आज हासिल कर ली और इस महिला की हत्या में उसके पति और उसकी प्रेमिका को गिरफ्तार किया है, जिसमें दो अन्य लोग भी शामिल हैं। जांच में पता चला कि प्रियंका के पति और उसकी प्रेमिका ने ही सुपारी देकर यह हत्या कराई थी। इसी तहत पुलिस ने प्रियंका के पति को उसकी प्रेमिका के समेत गिरफ्तार किया। पुलिस ने अब इस हत्याकांड के हत्यारे और उसके साथी की तलाश शुरू कर दी, जिसे सुपारी देकर इसकी हत्या कराई गई थी। प्रियंका रावत पनवेल रेलवे स्टेशन पर पिछले गुरुवार की रात ठाणे से पनवेल आई और लोकल से उतरकर बाहर निकली, तभी भीड़ में पहले से ही इस बात की ताक लगाए बैठे बदमाशों ने प्रियंका की गर्दन पर चाकू मारकर रेलवे स्टेशन के बाहर उसकी हत्या कर दी। इस घटना से रेलवे परिसर के आसपास के इलाकों में जैसे एक हड़कंप सा मच गया, क्योंकि दिन दहाड़े इस प्रकार की हत्या ने सभी को झकझोर दिया था। पुलिस ने अज्ञात मामला दर्ज करके जो है कार्रवाई की, तब पता चला कि इस हत्या के पीछे उसी के पति और उसकी प्रेमिका का हाथ है और इस बात की जानकारी प्रियंका को लग चुकी थी कि उसके पति का कहीं और अफेयर चल रहा था, जिसकी वजह से पति ने उसकी हत्या कराई। आज के लिए इतना ही। चैनल पर नए चैनल को सब्सक्राइब करें महाराष्ट्र मुंबई की बड़ी खबरों के लिए।